नमस्कार, स्वागत आप सभी का। मैं हूं आपके साथ प्रतीक्षा। और कर्नाटक में जिस तरीके का इस वक्त नाटक चल रहा है, निश्चित ही उस पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। बीजेपी ने प्रदर्शन निश्चित तौर पर अच्छा किया है, लेकिन मलाल रह गया है बहुमत का। जी हाँ, बहुमत को लेकर लगातार पेंच इस वक्त कर्नाटक की सियासी जमीन पर फंसता दिख रहा है। कांग्रेस ने बाहर से समर्थन की बात कर दी है और बीजेपी इस जोड़ तोड़ में लगी है कि उसे किसी तरीके के समर्थन की जरूरत ना पड़े। 148 सीटों के इस वक्त परिणाम आ चुके हैं, जिसमें 77 सीटों के साथ बीजेपी अपना परचम लहराए हुए है। कैसी तस्वीर आगे बनेगी, क्या कुछ और कर्नाटक की जमीन पर हो सकता है, हमारे साथ बातचीत करने के लिए वरिष्ठ पत्रकार वेद प्रताप वैदिक जी मौजूद हैं और साथ ही Panchayati Times के editor in chief Nandan Jha भी हमारे साथ मौजूद हैं।
नमस्कार।
सबसे पहले वैदिक जी से समझेंगे कि जिस तरीके की तस्वीर इस वक्त बनती बिगड़ती दिख रही है कि कमाल तो हुआ बीजेपी की तरफ से, लेकिन मलाल रह गया बहुमत का, क्या तस्वीर और आगे बनती दिख रही है सर?
वो उनका उनका व्यक्तिगत अनुभव रहा है कर्नाटक के सीएम के साथ भी, पार्टी के साथ भी।
जी
और मैं वैदिक जी स्टार्ट करें उसके पहले बता दूं कि वैदिक जी बहुत क्लोज, बहुत निकट मित्रता रही है पूर्व प्रधानमंत्री देवगौड़ा जी से। तो इनका इस वक्त हमारे बारे में, इस चीज़ के बारे में बताना अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण हो जाएगा।
निश्चित तौर पर सार्थक होगा, बहुत महत्वपूर्ण होगा।
जी
कैसी तस्वीर दिख रही है वैदिक जी अभी?
जी, ये जो चुनाव परिणाम अभी आए हैं इसमें मैं कहूँगा कि दोनों बड़ी पार्टियां हार गई।
हम्म हम्म
किसी भी पार्टी को स्पष्ट बहुमत नहीं मिल रहा है।
वाह वाह। हम्म
अगर रात तक चुनाव परिणाम पूरे आ जाएं और किसी पार्टी को बहुमत मिल जाए तो अब किसी मतलब भाजपा को ही मिल सकता है।
हम्म
मिल जाए तो अच्छी बात है, लेकिन वैसी संभावना बहुत कम लग रही है। इसलिए जीता कौन? जीती जनता दल सेक्युलर,
jds,
सबसे छोटी पार्टी
कुमार स्वामी की पार्टी जीती। और आप देखें कि कांग्रेस वालों ने अभी उनको ऑफर दे दिया है कि कुमार स्वामी आप बनो मुख्यमंत्री, हम आपका समर्थन करेंगे।
मुख्यमंत्री।
तो ये हाँ, ये अद्भुत चुनाव है कि
वो सामने से आए नहीं, लेकिन इनको ऑफर मिल चुका है। <laughs>
जिस तरीके से पहले से भी ये बात हो रही थी कि jds किंग मेकर की भूमिका में कर्नाटक की जमीन पर नजर आएगी, jds ने अपना दुगना प्रदर्शन कह लीजिए किया, 20 से 25 सीट एग्जिट पोल्स में आ रहे थे, लेकिन 40 सीटों के साथ jds आगे आ रही है। कैसी तस्वीर jds की तरफ से आपको लगती है, क्योंकि jds भी दूरगामी चीजें देखेगी, 2019 नजदीक है।
देखिए देखिए जनता दल की खूबी एक तो ये थी कि इसने वहाँ कोई बहुत सांप्रदायिकता नहीं फैलाई, कोई बहुत ज़्यादा जातिवाद नहीं फैलाया, बल्कि जातिवाद को थोड़ा सा शिथिल किया।
हम्म लिंगायत पर बात नहीं की।
सिर्फ वोकालिगा वोटों पर वो निर्भर नहीं रहे, उन्होंने दलितों को भी अपने साथ जोड़ा, कुछ आदिवासी क्षेत्रों में भी दखलंदाजी की। तो कुल मिला के उसने अपनी सीटें बढ़ाई हैं।
हम्म
और दूसरी बात क्या है कि इन चुनावों का एक बहुत बड़ा सबक ये है कि अगर प्रांतीय दल 2019 में आपस में गठजोड़ कर लें तो फिर
हम्म।
ये बहुत बड़ा, बहुत
भाजपा की बड़ी मुश्किल हो जाएगी।
मोदी लहर मोदी लहर खत्म सी होगी।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं वैदिक जी से बिल्कुल सहमत हूँ।
हाँ।
मायावती ने भी संकेत दिए हैं कि 2019 वो jds के साथ मिलकर लड़ेंगी, इस
जी।
तो वैदिक जी कैसा आप देखते हैं कि सेम जैसे उत्तर प्रदेश में हुआ था, अगर कर्नाटका पहले से वो समीकरण बना लिया होता जो बुआ और अखिलेश जी के बीच में हुआ था, अगर ये होता तो कैसा रिजल्ट होता आज?
तरीके की बातें आ रही।
देखिए, कर्नाटक इन सारे प्रदेशों के मुकाबले मोदी और भाजपा के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक सिद्ध हो सकता है। क्यों? क्योंकि वहाँ एक ऐसा व्यक्ति है जो पहले भारत का प्रधानमंत्री रह चुका है, एक ऐसा व्यक्ति है जिसका किसी से कोई दंगल नहीं है, किसी से कोई झगड़ा नहीं है, अपनी पार्टी में भी सब लोग उनको पसंद करते हैं
प्रधानमंत्री रह चुका है, बिल्कुल, सबसे मित्रता है।
देखिए यही विषय जानना था हमको आज वैदिक जी से।
और और दूसरे दूसरे प्रदेशों के नेता भी उनका बड़ा सम्मान करते हैं। और एक बात और है कि वो दक्षिण भारत के हैं, इसलिए वो जो आपस में प्रतिस्पर्धा होती है, ईर्ष्या द्वेष होता है बड़े द, बड़े प्रांतों के बड़े नेताओं के बीच में, वो उनके प्रति नहीं है।
हम्म, क्षेत्रीय दलों और बड़े दलों में, जी, उसमें दौड़ से भी बाहर है।
चौथी बात, उनकी आयु भी अब इतनी हो चुकी है कि देश में जितने सक्रिय नेता हैं उनमें वो सबसे बड़े हैं। इसलिए भारत में तो बड़ों का सम्मान करना अपनी परंपरा है। इसलिए मुझे लगता है कि कर्नाटक भाजपा के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती बन गया है।
हम्म, आ,
एक बात एक बात मैं आपको टोकूंगा, एक बात और आज पंचायती टाइम के दर्शकों को बताना चाहते हैं कि वैदिक जी का और देवगौड़ा जी का एक संबंध है, एक शिक्षक का संबंध है, और हिंदी सिखाने में एक बहुत बड़ा रोल वैदिक जी ने निभाया है।
जी,
आज जब सब देश कर्नाटका की तरफ देख रहा है तो मैं वैदिक जी से थोड़ा सा जानना चाहेंगे कि वैदिक जी जो Panchayati Times देखते हैं एकदम गांव के लोग होते हैं, एकदम मुखिया है, सरपंच है जो हमको फॉलो करते हैं, थोड़ा सा हम हम दिल को छूने वाली बात करते हैं। जब उस वक्त जब आप दोनों की मित्रता हुई और अभी भी जैसे लोग जानते हैं कि हर एक दिन आपकी बातें हो रही थी, इस वक्त आपके उन शिष्य के विषय में उनके मन में क्या चल रहा होगा जब कांग्रेस एकदम फ्रंट फुट पे आके कह दिया कि आप मुख्यमंत्री बनिए, हम आपको बाहर से ही समर्थन देते हैं, साथ में समर्थन देते हैं, उनके साथ है, तो जितना आप देवेगौड़ा जी को जानते हैं, बहुत निकट से जानते
हम समर्थन कर
देखिए, देवेगौड़ा जी की एक बड़ी समस्या ये थी कि अगर कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी बनती और siddaramaiah दावा करते फिर से मुख्यमंत्री बनने का, तो मैं समझता हूँ कि देवेगौड़ा जी किसी भी हालत में, चाहे फिर चुनाव दोबारा करवाने पड़ जाते, वो
हैं। हम्म,
हम्म, नहीं करते,
siddaramaiah का समर्थन नहीं करते।
बहुत सुंदर।
लेकिन siddaramaiah काफ़ी बुद्धिमान आदमी है, पहले से ही उन्होंने कह दिया कि भाई कोई दलित को बनाना चाहो तो बना दो मुख्यमंत्री, मैं
पहले ही कह दिया था।
हाँ, वो डायरेक्ट नहीं बोल के अपना ये विषय रखा उन्होंने।
छोड़ दूंगा। हाँ बिल्कुल। तो अब स्थिति बिल्कुल स्पष्ट हो गई है कि कुमारस्वामी अगर मुख्यमंत्री बने तो निश्चित रूप से देवेगौड़ा जी वो देश के भावी प्रधानमंत्री के तौर पर पूरे देश के अंदर डंका बजा सकते हैं।
क्योंकि साउथ में जो उनका अपना एक रुतबा है,
हाँ पूरे दक्षिण दक्षिण का वो प्रतिनिधित्व करेंगे। वो पुराने प्रधानमंत्री हैं, जैसा मैंने और दो तीन कारण बताए, वो सब मिल के भाजपा के लिए बहुत बड़ी चुनौती खड़ी हो जाएगी।
परेशानी का सबब बन सकता है।
और जो ये जी
अनुभव देखिए इसे ही कहते हैं, जिस तरीके से वैदिक जी कुछ वो परतें खोल रहे हैं जो कि शायद हम और आप वहां तक नहीं पहुंच सकते, इसीलिए इसे अनुभव कहते हैं। वैदिक जी, कुमारा स्वामी एक ऐसा नाम जो कि जैसे कि उत्तर प्रदेश में मुलायम सिंह यादव और अखिलेश यादव हैं, अब पार्टी में सिर्फ अखिलेश यादव की चलती है, वैसे ही वहां अब हो चुका है। कुमारा स्वामी जो फैसला करेंगे वही होगा। वहां वो मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। अब क्या लगता है, क्या कुमारा स्वामी ये सोचेंगे कि 2019 में बीजेपी अगर आती है तो हम उस वक्त का बड़ा फायदा देखकर ये अभी छोड़कर बीजेपी के साथ हो लें, कांग्रेस के साथ ना जाएं?
नहीं, मुझे ये नहीं लगता है। उसकी बजाय कुमारा स्वामी, जैसा मैंने कहा कि अपने पिता को प्रधानमंत्री बनाने का ख्वाब देखेंगे और ये भी देखेंगे कि पाँच दस साल बाद उनका भी मौका आ सकता है।
जी।
अगर वो भाजपा के साथ गठजोड़ करना चाहें अभी, हो सकता है कि करें, असंभव नहीं है,
हम्म। असंभव नहीं।
खुला हुआ है, खुला हुआ है सारा, ऑप्शंस खुले हुए।
खुला हुआ है। भाजपा की चार पांच सीटें अगर कम हों और वो कुमारा स्वामी से कहे कि भाई आप मुख्यमंत्री बन जाइए, हम आपका समर्थन करेंगे, तो वो ज़रूर बनना चाहेंगे, क्योंकि दक्षिण भारत का राज्य है, उसको पैसा चाहिए, मदद चाहिए, केंद्र की, केंद्र का समर्थन चाहिए।
हम्म। और हमें समर्थन दीजिए। हम्म। हम्म।
हो सकता है कि वो बन जाएं। वो बन जाएंगे तो उनकी स्थिति दोयम दर्जे की हो जाएगी, बल्कि तीसरे दर्जे की हो जाएगी मोदी के राज में।
हम्म।
मोदी के राज में मोदी के अपने मंत्रियों की स्थिति, भाजपा के और पुराने नेताओं की स्थिति जो है सो मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है।
जग जाहिर है। हम्म।
तो कुमारा स्वामी को कौन कौन पूछने वाला है? लेकिन कुमारा स्वामी कांग्रेस के समर्थन से अगर बनते हैं तो उनकी एक अखिल भारतीय छवि बनेगी, क्योंकि कांग्रेस में कोई नेता ही नहीं है।
एक बड़ा चेहरा बनकर उभरेंगे।
ये बिना बिना ड्राइवर के कार चल रही है कांग्रेस की, तो हो
बहुत सुंदर।
देखिए, ये एक, एक वरिष्ठों का संकेत है, वैदिक जी का संकेत है कांग्रेस के लिए कि बिना ड्राइवर के गाड़ी चल रही है।
हो हो
2019 के लिए राहुल गांधी को बहुत ज्यादा सोचने की जरूरत है, कांग्रेस को सोचने की जरूरत है, कहीं ऐसा ना हो कि अस्तित्व पर संकट आ जाए।
उस विषय पर भी जाना चाहूँगा कि जब बीच चुनाव में राहुल गांधी ने अपनी मंशा जाहिर की कि मैं प्रधानमंत्री के लिए तैयार हूँ, बशर्ते हमारी सबसे अधिक सीट आनी चाहिए, क्या आपको लगता है कि थोड़ी सी बचकानी बयान हो गई होगी इस बीच चुनाव में?
नहीं, देखिए चुनाव में इतना गंभीर मामला होता है, एक दूसरे पर प्रहार होते हैं, तो थोड़ी मस्खरी करना भी अच्छा लगता है कि लोग हंस दें, थोड़ा मुस्कुरा दें।
अच्छा, तो ये वैदिक जी कह रहे हैं कि वो थोड़ा सा मजाकिया ढंग में उन्होंने मस्करी कर दी।
लेकिन मस्खरी वैदिक जी उनकी तरफ से हुई थी, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने उसका बड़े ही कड़े शब्दों में जवाब दिया कि भाई पहले उन्होंने सीरियस लिया कि पहले आप जो है बाकी चीजें देख लो, प्रधानमंत्री तो फिर बनते रहना।
हाँ, उन्होंने तो सीरियस लिया, भैया हमारे तुम प्रतिद्वंदी बन रहे हो। हम्म।
बहरहाल आगे बढ़े तो जिस तरीके से इस वक्त कर्नाटक की स्थिति दिख रही है, एक पूरी तरीके से नाटक शुरू हो चुका है कर्नाटक में। अब इस वक्त क्या लग रहा है, ये जो पूरा बहुमत साबित करने का जो पूरा कह लीजिए कि फिल्म है, वो फिल्म आखिर कब जाकर कहाँ कैसे कितने दिन में?
देखिए, इसमें मुझे ये लग रहा है कि राज्यपाल वगैरह केंद्र के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं और कई बार राज्यपाल स्वविवेक का प्रयोग नहीं करते हैं।
हम्म।
ऊपर से जो दबाव आता है वो उनको करना पड़ता है।
और राज्यपाल मोदी जी के पसंदीदा हैं,
हो सकता है हो सकता है कि राज्यपाल ये कहें कि जो सबसे बड़ी पार्टी है मैं तो उसी को बनाऊंगा,
संख्या जिसके पास है, हम्म हम्म।
संख्या बल, उनका उनका विवेक विवेकाधिकार है,
संख्या बल के आधार पर। हाँ, और वो ये भी कह सकते हैं कि मेरे पास पहले ये लोग आए, भाजपा के लोग आए, मैंने उनको मौका दे दिया, ये भी हो सकता है। लेकिन अगर ऐसा हो गया, स्पष्ट बहुमत के बिना सरकार बना ली भाजपा ने, तो वो 2019 के लिए बहुत ही गलत दांव फेंकेगी, वो जुआ गलत हो जाएगा, उससे देश में बदनामी बहुत होगी, राज्यपाल का पद बिल्कुल शंका शंकाग्रस्त हो जाएगा।
शंका के हाँ प्रश्न चिन्ह लग जाएगा।
और उनके राज्यपाल के लिए यह भी कहा गया है कि 2002 में गुजरात की जमीन पर उन्होंने कुर्सी छोड़ी थी प्रधानमंत्री मोदी के लिए।
हाँ,
अब अगर राज्यपाल ये कह देते हैं कि आइए और आप सरकार बनाइए, तो विपक्ष को पूरा मौका मिल गया।
बिल्कुल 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 संसद का अगले साल भर तक चलना मुश्किल हो जाएगा और पूरा जो दक्षिण भारत है उसमें भाजपा के विरुद्ध एक प्रतिक्रिया हो जाएगी।
ईवीएम से हटकर शायद विपक्ष राज्यपाल पे पहुंच जाएगी। हम्म।
और मैं समझता हूँ कि जो काम भाजपा ने गोवा में किया और मणिपुर में किया, अल्पमत में होने के बावजूद सरकार बना ली, वैसा दुस्साहस उसे कर्नाटक में बिल्कुल नहीं करना चाहिए।
हम्म।
बड़ी गरिमा के साथ बहुत शानदार सीटें मिली हैं, जीत मिली है, हालांकि वोट कम हो गए हैं, सीट ज़्यादा हो गई है।
हम्म। जीत हासिल हुई है, सीटें मिली हैं, प्रतिशत भी वोट कम पड़ा है।
हाँ हाँ, उस हिसाब से मैं समझता हूँ कि हाँ, तो मैं सोचता हूँ कि बड़ी गरिमापूर्ण ढंग से भाजपा को पेश आना चाहिए और अपनी तैयारी करना चाहिए 2019 के
एक परसेंट वोट कांग्रेस के पास ज़्यादा है बीजेपी का अपेक्षा,
देखिए, एक ये वरिष्ठ की सलाह है कि अगर आप अपनी उस इमेज को, उस छवि को बरकरार रखना चाहते हैं तो निश्चित ही बीजेपी को यहाँ इतनी सीटें आने के बाद ये जो राज्यपाल से जोड़ तोड़ करने की बात है, इससे थोड़ा दूर रहना चाहिए।
चुनाव।
वैदिक जी जिस तरीके से वरिष्ठ होने के नाते एक सलाह बीजेपी को दे रहे हैं। आगे बढ़ेंगे, थोड़ी सी और बातचीत करते हैं इस पे। अमित शाह की बात करेंगे। एक चुनाव के स्पेशलिस्ट, एक चाणक्य जिसको कहा जाता है कि ये वो आदमी है जो चुनाव हारता नहीं है। कहाँ सीटें निश्चित तौर पर बहुत ज्यादा आई है, कहाँ चूक रह गई? ग्रामीण इलाकों में बीजेपी का प्रतिशत भी बढ़ा है, लिंगायत मुद्दे पर भी बीजेपी के पास आए हैं, मुस्लिम और दलित जो है वो कांग्रेस की तरफ झुके हैं कर्नाटक में, लेकिन कहाँ क्या फैक्टर कम रह गया?
नहीं, बीजेपी ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है। पिछले चुनाव में उसको 20 प्रतिशत वोट मिले थे, अब तीस अब
हम्म।
पैंतीस पैंतीस के आस पैंतीस के आसपास पहुंच गए।
तीस पैंतीस पार करती जा रही है।
हम्म।
जो जो समय बीत रहा है, संख्या बढ़ती जा रही है, तो बहुत अच्छा किया है, बहुत अच्छा किया है और ज़बरदस्त काम किया है अमित शाह ने और नरेंद्र मोदी ने।
प्रदर्शन अच्छा है, पॉजिटिव है। हम्म।
पूरी जान झोंक दी है।
झोंक दिया।
ताकत झोंक दी,
सारे मंत्री, मुख्यमंत्री, सांसद, विधायक,
सांसद सब लगे।
कार्यकर्ता सब सबसे
कार्यकर्ता, लाखों लाखों कार्यकर्ता घर घर जाके प्रचार करते रहे।
घर घर जाके।
बड़ा अद्भुत काम किया, बड़ा, हाँ
कई अपने मित्र हैं जो पता चला कि पूरा मुंबई से उठ के कर्नाटका में दो दो महीने तक सबने घर घर जाके कैंपेन की है।
हाँ हाँ, ये अद्भुत काम किया है, इसकी तारीफ होनी चाहिए।
ये है।
अच्छा, प्रधानमंत्री मोदी की बात आप कर रहे थे, दो मई से लेकर दस मई के बीच जब तक कि आचार संहिता लागू नहीं होगी, प्रधानमंत्री मोदी ने तकरीबन 20 से 21 रैलियां की। जो तटीय इलाके थे, जो मध्य कर्नाटक का इलाका था, बेंगलुरु के आसपास का जो इलाका था, वहां प्रदर्शन पार्टी ने बहुत अच्छा किया। क्या मोदी फैक्टर है? मतलब अगर यहाँ बहुमत साबित नहीं हुआ तो
क्यों नहीं है, क्यों नहीं है, क्यों नहीं है? देखिए, मोदी जी के बारे में, नरेंद्र भाई के बारे में ये कहता हूँ कि वो जितने बढ़िया प्रधानमंत्री हैं, उससे कहीं ज़्यादा बढ़िया वो प्रचार मंत्री हैं।
प्रचार मंत्री, मैं बस उसी सब्जेक्ट पे आना चाह रहा था कि, कि इनके मुंह से अभी निकलना है कि हम्म प्रचार
वो प्रचार प्रचार इतना ज़बरदस्त करते हैं कि कि वो कई कई तथ्यों को तोड़ मरोड़ देते हैं, कई चीज़ों की उनको जानकारी नहीं होती है, लेकिन दनादन तोप के गोलों की तरह वो भाषण झाड़ देते हैं और उसका असर होता है आम आदमी
हम्म जा
उसका असर होता है, बिल्कुल।
पर। हाँ, कैसे इनकार कर सकते?
और यही बात विपक्ष कह रही है कि जुमलेबाजी ने वोट दे दिया, लेकिन वैदिक जी गलत क्या है? अगर जुमलेबाजी से सीटें बढ़ती हैं तो आ,
नहीं नहीं, कोई गलत नहीं है। देखो, लोकतंत्र में तो ये सब खेल होता ही है। लोग कहते हैं मोदी नोटंकी करते हैं, अरे भाई दूसरे भी तो नोटंकी करते हैं, तो नोटंकी का जवाब नोटंकी से दिया, जुमलेबाजी का जवाब जुमलेबाजी से दिया।
सभी वही कर रहे हैं। कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री मोदी की वो जो संघ से जुड़े होने पर जो लोगों से नजदीकी है, आम लोगों से, वो शायद राहुल गांधी कहीं मिस कर देते हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी अपनी रैली में बोलते हैं हाँ मैं आपके साथ साइकिल से घूमा था, मैं यहाँ पंथ प्रचार के लिए आया था, तो वो शायद कहीं कांग्रेस के हिस्से वो छूट जाती
हाँ हाँ, जैसे एक अंतर होता है ना, एक पौधा ज़मीन में लगता है, बढ़ता है, और एक गमले का फूल होता है, हाँ, तो फ़र्क तो होता है, होगा।
जमीन से उगते बीज से निकल के हम्म सीधा ला के बैठा दिया आपने। मुझे मुझे भी इस बात पे ऐसा लगता है कि जब भी पहले इसका मजाक भी उड़ाया जाता था कि जब मोदी जी आते हैं हरियाणा में तो कहते हैं मेरा आपसे पुराना नाता है, बंगाल में जाते हैं तो कहते हैं मेरा आपसे पुराना नाता है। लेकिन ये इस बात में उतना ही सच्चाई है कि जब वो संघ के प्रचारक थे तो वो पूरा देश घूमते थे और पूरे
हाँ,
गांव-गांव तक।
गांव-गांव तक घूमते थे और कभी-कभी उस लैंग्वेज में ही बात करते थे। जैसे अभी वो नेपाल गए तो मिथिला लैंग्वेज में बात किया, तो मिथिलांचल में जाके मिथिलांचल के लैंग्वेज में बात करना, लोगों को जोड़ना, ये संघ में इतने लंबे समय तक उनके प्रचारक अनुभव का हिस्सा रहा है,
जो बिल्कुल आप एकदम ठीक कह रहे हैं, उनके प्रचारक होने का लाभ उनको अभी मिल रहा है।
हम्म, अभी मिल,
अभी मिल रहा है।
और जो मैं प्रचार मंत्री कहता हूँ तो मजाक नहीं करता हूँ, वो प्रचार की एक कला है और अद्भुत कला है, और लोकतंत्र में जिसको वोट लेना है उसको इस कला में पारंगत होना चाहिए।
हम्म, बिल्कुल, हम्म, अद्भुत कला।
बिल्कुल।
सारे दुनिया के कॉर्पोरेट कंपनी को, एडवर्टाइजिंग कंपनी को इनसे सीखना है कि किसी प्रोडक्ट की प्लानिंग एंड पोजिशनिंग कैसे करते हैं, कैसे होती है।
पैकेजिंग कैसे उसकी करनी है। तो जिस तरीके से कर्नाटक का इस वक्त रण चल रहा है, निश्चित ही बीजेपी ने प्रदर्शन बहुत अच्छा किया है, लेकिन मलाल रह गया है सिर्फ और सिर्फ बहुमत का। देखना है कि अगले कितनी देर में या कहें कि अगले कितने दिनों में कर्नाटक का ये नाटक खत्म होगा और मंच का ये पर्दा गिरेगा और मुख्यमंत्री का चेहरा सामने आएगा, किसकी सरकार बनेगी, अपडेट्स आपको बताते रहेंगे। फिलहाल वैदिक जी आपको बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए, नंदन जी आपका भी बहुत धन्यवाद।
नमस्कार, नमस्कार।
तो इन्हीं इसी बातचीत के साथ फिलहाल आज यहीं रुक रहे हैं, लेकिन अपडेट्स लगातार Panchayati Times पर आप देख पाएंगे और कर्नाटक में क्या कुछ आगे हो रहा है वो भी हम आपको बताते रहेंगे।
जल्दी जल्दी कल ही मुझे लगता है कल तक सारी चीजें साफ हो जाएगी।
तस्वीर साफ हो जाएगी, बिल्कुल।
कल आपसे मिलते हैं दोबारा, तब तक लेता हूं आपसे विदा।
फिर आपसे मुलाकात होगी।
नमस्कार।
धन्यवाद।